Hello students, how are you. आज की hindi कक्षा में आप सबका स्वागत है। तो सभी बच्चे अपनी अपनी hindi भाषा माधुरी बुक, रफ कॉपी और पेंसिल लेके बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है री की मात्रा। तो सभी बच्चे अपनी अपनी बुक का पेज नंबर 25 ओपन करो। री की मात्रा। तो बेटा, री की मात्रा को करवाने का हमारा मेन उद्देश्य है कि इस मात्रा को करने के बाद आपको री की मात्रा के सारे शब्द पढ़ने के साथ साथ लिखने भी अच्छी तरह से आ जाएंगे। तो बेटा, सबसे पहले है री की मात्रा को लिखते कैसे हैं और इसकी साउंड कैसे होती है। तो री की मात्रा की साउंड होती है री, ठीक है। और लिखने का देखो बेटा, हमारी बुक में तो बड़े स्टाइलिश वे में री लिखा हुआ है, री। लेकिन हमारा जो राइट वे है लिखने का, उसको ध्यान से देखो। सबसे पहले हमने स्टैंडिंग लाइन में वन लगाना है, देन फिर ध्यान से देखो के, english का अल्फाबेट के होता है ना, इसको ऑपोजिट वे में लिखना है के को, ठीक है। देन फिर ध्यान से देखो, हमने ई, अल्फाबेट ई आता है ना english का, तो वो लिखना है। क्लियर हुआ सबको लिखने का वे? पहले वन लगाना है हमने स्टैंडिंग लाइन में, then opposite K, then E, ये बन गया री। क्लियर? और बेटा हमने इसको लिखने के जो इसका मेन जो हमारी मात्रा आती है ना, इसके सिर्फ ये नीचे वाला पार्ट ही लिया जाता है मात्रा के रूप में री का। सी, जैसे सी होता है ना english का अल्फाबेट सी, क्लियर हो गया। इसकी साउंड होती है री, और इसको मात्रा के रूप में जो लिया जाता है वो छोटा सा सी। क्लियर? री की मात्रा लगाओ सभी, जैसे बेटा क से लेके ज्ञ तक हमने सभी व्यंजनों में री की मात्रा लगानी है। बेटा वैसे तो री की मात्रा मोस्टली सारे व्यंजनों में लगती है, लेकिन जो सर्कल किए हुए वर्ड्स है ना, आप दिखाई दे रहे हैं ना आपको लास्ट में श, त्र, ज्ञ, ये लास्ट वाले, इन छह व्यंजनों में री की मात्रा नहीं लगती है, बाकी सभी व्यंजनों में री की मात्रा लगाई जाती है। देखो जैसे क के पैर मेरी क्री, द के पैर मेरी द्रि, ल के पैर मेरी लि, स के पैर मेरी श्री। क्लियर हो गया? तो बेटा पेज नंबर 25 करवाने से पहले मैं आपको री की मात्रा के बारे में कुछ समझाना चाहती हूँ, ध्यान से सुनो थोड़ा सा बेटा, मैं रिपीट कर रही हूँ। पहली बात तो ये है कि इसकी साउंड कैसे होती है और इसका लिखने का चिन्ह कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। साउंड होती है री, और जो इसके लिखने का चिन्ह होता है, जैसे मैंने बताया है, पहले हमने वन लगा के ऑपोजिट के देन ई, और जो इसको मात्रा के रूप में लिया जाता है वो इसका सिर्फ नीचे वाला जो सी जो है ना छोटा सा पार्ट, वही लिया जाता है, और ये व्यंजन के पैर के नीचे लगती है।
री की मात्रा वाले कुछ शब्द। री plus she, Rishi. Rishi means saint. Rishabh, Rishabh. Rishabh बेटा किसी का नाम भी हो सकता है। ऋषभ मीन्स ऑक्स। तो बेटा जैसे मैंने बताया है कि मात्रा के रूप में हम सिर्फ इसका ये सी वाला पार्ट ही लिखते हैं, तो इसके बारे में बेटा आप ध्यान से देखो। ग प्लस री की मात्रा ग्री, ग प्लस री प्लस ह, क्या बन गया? ग के पैर में री, ग्री, ह, गृह। गृह मीन्स होम, होम मीन्स घर, घर को हम क्या बोलते हैं? गृह। तो बेटा यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिफरेंस बताने जा रही हूँ। कुछ के क्या पर्सन्स क्या होते हैं, कुछ बच्चे ना मिक्स कर जाते हैं। अब ये ध्यान से देखो, ग री गरी, तो बेटा हमने गरी नहीं होता, ये ये होता है ग्री। क्या होता है? गरी नहीं होता, ग्री। गरी इज अ रॉन्ग, ग्री। क्लियर हो गया साउंड में? म प्लस री मृ, म प्लस री की मात्रा प्लस ग, म के पैर में री, मृ ग मृग। मृग मीन्स हिरन, हिरन मीन्स डियर। म री, अब बेटा फिर से वही साउंड रिपीट हो रही है, मरी। हमने मरी नहीं बोलना, मरी। दोनों की साउंड में देखो ध्यान से डिफरेंस देखो, मरी मरी। क्लियर? नेक्स्ट इज क त कत, क के पैर में री त कृत, कत कृत, कृत मीन्स डन। मत मृत, मृत मीन्स मरा हुआ, डेड। पथक पृथक, पृथक मीन्स सेपरेट। क क्री, म मृ, प प्री। क्लियर? री की मात्रा, तो पेज नंबर 25 ओपन करो बेटा। देखकर और पढ़कर समझिए। क प्लस री की मात्रा क्री, ग प्लस री की मात्रा ग्री, म प्लस री की मात्रा मृ, न प्लस री की मात्रा नृ। चित्र देखकर समझिए और पढ़िए। तो बेटा यहाँ पे चित्र दिए हैं, इनको अच्छे से देखना है, हमने समझना है और पढ़ना है। तो बेटा सभी आपने सुंदर सुंदर आपने लिखना है साथ में रफ कॉपी पे। म के पैर में री, मृ ग मृग, मृग मीन्स हिरन, हिरन means deer, D double E R, deer.
ग के पै मेरी गृ ह गृह। गृह means home. H O M E home. व के पै मेरी वृक्ष वृक्ष। वृक्ष मीन्स ट्री। ट्री मीन्स hindi में इसको पेड़ भी बोलते हैं। T R double E tree. न के पै मेरी नृ प नृप। नृप मीन्स किंग। राजा को नृप भी बोलते हैं। King. K I N G English में किंग, hindi में राजा, साथ में नृप। ग के पै मेरी गृ, ह को छोटी नी, न को बड़ी ई, गृहिणी गृहिणी। ध्यान से देखो, ग के पै मेरी गृ, ह को छोटी ही, ण को बड़ी गृहिणी। गृहिणी means house wife. H O U S E house wife. W I F E wife, house wife. Next is क के पै मेरी कृषक कृषक। कृषक means farmer. F A R M E R farmer. री की मात्रा वाले कुछ और शब्द पढ़िए। क के पै मेरी कृ त कृत। कृत मीन्स किया हुआ, डन। घ के पै मेरी घृ त घृत। घृत मीन्स घी। म के पै मेरी मृ त मृत। मृत मीन्स मरा हुआ। दृग। दृग मीन्स आई। म के पै मेरी मृग मृग। मृग मीन्स हिरन। त के पै मेरी त्रि ण तृण। तृण मीन्स ग्रास। जो ग्रास का एक छोटा सा तिनका होता है उसको बोलते हैं तृण। क के पै मेरी श को छोटी कृषि। कृषि मीन्स फार्मिंग। क के पै मेरी कृति। कृति। कृति मीन्स क्रिएशन। कृपा। मृदा। मृदा मीन्स मिट्टी, सॉइल। तृषा। बेटा तृषा का मीन्स होता है प्यास। तृषा किसी का नेम भी हो सकता है, इसका मीनिंग होता है प्यास। वृथा। वृथा मीन्स वेस्ट। बेटा पहली दो पंक्तियों में हमने री की मात्रा पहले व्यंजन के साथ सीखी है, अब कहीं कहीं पे मध्यम में आ रही है। अब ध्यान से देखो और उसको समझो और सीखो बेटा ध्यान से। मृतक, पृथक। पृथक मीन्स सेपरेट। विहद। विहद मीन्स वेरी बिग। अमृत। अमृत मीन्स नेक्टर। सदृश। सदृश मीन्स समान। सृजन। सृजन मीन्स टू मेक।
हृदय, हृदय मीन्स हार्ट। कृषक, कृषक बेटा पहले भी मैंने बताया हुआ कृषक का फार्मर। वृषभ, वृषभ मीन्स बैल। कृपालु, कृपालु मीन्स काइंड। कृपाण, कृपाण मीन्स स्वॉर्ड, तलवार। कृत्रिम, कृत्रिम मीन्स नकली। कृपया, कृपया मीन्स प्लीज। आकृति, आकृति मीन्स शेप। जागृति, जागृति मीन्स जागना। प्रकृति मीन्स नेचर। घृणित, घृणित मीन्स हेट्रेड। गृहिणी, गृहिणी मीन्स हाउसवाइफ। तो बेटा आज हमने री की मात्रा के सारे वर्ड सीखे हैं। कल हम वर्ड्स के साथ साथ वर्ड्स इन सेंटेंस सीखेंगे। आपने अपने मम्मा के पास बैठ के री की मात्रा के डिफिकल्ट वर्ड्स वन टिल टेन सुंदर सुंदर से कॉपी पे लिखनी है और अपने मम्मा से चेक करवानी है। बाय बेटा।